हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 9 और Note 9 Pro के बारे में, और आज हम बात करेंगे इसके ऑटो आंसर के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में ऑटो आंसर को यूज़ करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, हम अपने फ़ोन में गूगल डायलर ओपन करेंगे। उसके बाद हम क्लिक करेंगे टॉप पे जो राइट साइड में थ्री डॉट मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पे हमने इसकी सेटिंग्स पे क्लिक किया, कॉलिंग अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छठवा छठवा ऑप्शन है, नीचे से तीसरा ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। ऑटो आंसर को सिंपली हमें ऑन कर देना है। और डिले ऑटो आंसर की बात करें तो डिले नहीं करना है, या फिर तीन सेकंड में रिसीव होना चाहिए, फाइव सेकंड में रिसीव होना चाहिए, टेन सेकंड में रिसीव होना चाहिए, वैसा कर सकते हैं आप लोग। ऑटो आंसर में क्या होता है कि आप लोग ऑटोमेटिक बिना ग्रीन बटन को दबाए आंसर दे देंगे। ओके, सो कब आंसर देना है आप लोगों को, हमेशा देना है, ऑलवेज कर सकते हैं। हेडसेट ओनली करना है, ब्लूटूथ ओनली में करना है, हेडसेट और ब्लूटूथ ओनली में करना है, तो आप लोग इसको कर सकते हैं। ओके, सो जब भी लगे कि भाई ऑटोमेटिकली पिकअप करना है इनकमिंग कॉल्स को, तो ये तरीका यूज़ कर सकते हैं। एंड कैटेगरी भी रहती है कि कब कब आप लोग को ये सब करना है। ओके, सो टॉपिक जो है कवर हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.